आप सभी को नाश्कार आज इस प्रेस कॉन्फरेंस में हमारे नेता पूरवद्देक्ष त्रीमती सुन्या गांधी जी और हमारे पूरवद्देक्ष स्री राहूल गांधी जी और मंच पे बैटे हुए हमारे पार्टी के ट्रेजरर, सेक्रेट्रीज और दूसरे साथियों ये एक विशेश प्रेस कॉन्फरेंस है, मैं क्योंकि ये पहली बार हमारे नेता इस चंद इश्यू पे कहींगे और राहूल जी भी अपनी बात आखरी में रखींगे मैं एक आपका समय एक साथ-ाथ मिनिट लोगँगा और बाकी दीटेल्स में कुछ कहना है उसको टेक्निकली हमारे ट्रेजरर आपसे संबोधित करेंगे दोस्तों ये तो अठ्रावी लोगसभा के आम चुनाओं की गोशना तो हो चुकी है देश का हरेक नागरीक इसमें भाग लेने के लिए उत्सुक है भारत पूरी दुनिया में अपने लोगतंत्र मुल्यों और आदर्शों के लिए जाना जाता है किसी भी लोगतंत्र के लिए निस्पक्च चुनाओं अनिवार्य होता है साथ ही ये भी अवश्य होता है कि सभी राजनितिक दल के लिए लेवल प्लेइंग ग्राउंड याने समान लेवल प्लेइंग फील्ड हो सभी के पास समान रूप से समचाधन हो ये नहीं कि जो सत्ता में है उनका रिसोर्सस पर मुनापली हो ये नहीं कि उनका मीडिया पर एक अधिकार हो ये नहीं कि सत्ताधारी दल का समिधानिक तथा न्याहिक संस्ता जैसे IT, ED, Election Commission अपने दूसरे अटॉनमस बोडिस पर प्रत्यक्षत्वा परोक्ष नियंत्रन हो दुर्भागे से जो पिछले दिनों में सुप्रीम कोड के हस्तेव के बाद जो इलेक्टरल बॉन्ड चुनावी चंदा बॉन्ड के बारे में जो तत निकल कर सामने आए वो बहुती चिंता जनक है शर्मनाक भी है क्योंकि इससे हमारे देश के चबी को ठेश पहुंची है हमारे देश ने पिछले सत्तर सालों में निस्पक्ष चुनाव और स्वस्त लोगतंत्र की चबी बनाई थी उस पर प्रश्ण चिन आज उट गया है सुप्रीम कोट ने जिस चुनावी चंदा बॉंड को इल्लीगल और अनकांसिटूशनल कहा उस स्कीम के तहट मुझूदा सत्ताधारी दल ने हजारो करोड रुपे से ज़्यादा अपने अकाउंट में भर लिया है और दूसरी तरफ साजिस साजिसन मुख्विपक्षी दल का बैंक अकाउंट फ्रीज कर दिया गया है ताकि हम पैसों के आभाव में बराबरी से चुनाव ना लड़े और ना लड़ पाए ये सत्तादारी दल दौरा एक खतरनाक खेल है इसके दूरगामी प्रभाव होंगे क्योंकि अगर डेमाक्रसी को इस देश में बचाना है तो लेविल प्राइंग ग्राउंड होना चाहिए ऐसा भी नहीं होना चंद देशों में चुनाव हो रहे हैं 99% गोट एक ही आग में ले रहा है ऐसा आपको तो मालूम हो गए रिसेटली किन-किन देशों में ऐसा हुआ है तो ये 17 दल द्वारा एक खतरनाक खेल खेला गया है इसके दूरगामी प्रवाव होंगे पर ये स्पस्ट है कि इस तरीके से किसी राजनीतिक दल को असाय बना कर चुनाव लड़ने में बादा उत्पन कर और फ्री और फेर एलेक्शन कभी नहीं कहा जा सकता देश की जनता एक आम नागरिक देख सकता है कि बीजेपी ने चुनावी चंदा बोंड से 56 परसेंट पैसे हासिल किये है वहीं कॉंग्रेस को 11 परसेंट ही मिले हैं और ये वो पैसे जो बॉंड से बीजेपी ने लिए हैं इसके अलावा जो क्याश में इनके पास आता होगा तो कोई अकाउंट ही नहीं है आप इनके खर्चे देखिए हर तरफ इनका अड़ोटाइसमेंट लगा है और अड़ोटाइसमेंट भे भी मोनापली बना लिए है प्रिंट मेडिया हो टीवी हो और सोशल मेडिया हो इनका बहुत डॉमिनेशन है लेकिन इतने पैसे एक पार्टी जमा कर सकती है हिंदुस्तान के सतर साल के डेमोकरटिक व्योस्ता में ऐसा को ही नहीं किया यह पहली बार यह सरकार अनेक ढंग से पैसे आज उठा रही है और इनके फाइस्टार आफिसे से बड़े बड़े हर जगे आप देखिए और चार-चार फाइस फ्लाइट एक-एक मीटिंग को जाते है और उनके पीछे और दो-चार जाते हैं एक-एक मीटिंग का इतना खर्च होता है तो शाहिद ही कोई पार्टी अपोजिशन पार्टी उसका 10% भी नहीं कर सकती मुखाबला मैं कहना नहीं चाहता कि बीजेपी ने किस तरीके से कंपनियों से पैसे लिए क्योंकि सुप्रीम कोर्ट तत्यों की जाच कर रही है हमें उमीद है कि सचाई बहुत जल्द हम सब के सामने आएगी और अंत में मैं देश के समिधानिक संस्ताओं से अपील करता हूँ कि अगर वो फ्री एंड फेर इलेक्शन चाहते हैं तो हमारी पार्टी को बगर किसी रोक ठोक से बैंक अकाउंट्स का इस्तिमाल करने दे और जो इंकम टैक्स का क्लेम है वो अंतेता कोर्ड के निरने के अनुसार सेटल हो जाएगा राजनीदिक दल टैक्स नहीं दे थे बीजेपी कभी इंकम टैक्स नहीं दी हैं लेकिन ये लागू सिर्फ कॉंग्रेस पे हो रहा है कोई पॉलिटिकल पार्टी इंकम टैक्स के दाइरे में नहीं आते सच है ना सेटल हो जाए राजनी तिक दल नहीं आते बीजी पे ने कभी नहीं दिया काउंट इसके बाद भी अगर हमसे एप मांगा जा रहा है तो हम नयाले के अंतीम निर्णे का इंतजार कर रहे हैं क्योंकि हम चाहते हैं कम से कम नयाले तो इस बात को देखे कानून को देखे रूल अप लाओ और गवर्ननस जो समिदान के तहत होता है उसके तरब तो ध्यान देदो क्योंकि आज वो हुकमत में कल दूसरी पार्ट या आएगी लेकिन हमको ये लेवल प्लेइंग ग्राउंड जो हमने पहले से बनाया था नेरुजी से लेकर हम 89 और बाकी के लोग भी जब इवन बाजबाई थे उस वक्त भी आइसा नहीं था लेकिन यहाँ ये 80 लोग सभा का चुनाव जो हो रहा है इसमें हम सब देख रहे हैं ये कुचल रहे हैं सप्रेस कर रहे हैं और हमको चुनाव लड़ने के स्तिती में वो नहीं छोड़ना चाहते हैं और पैसे को तंग तबा करके वो एक तरफाई एलेक्शन कर लेना चाहते हैं लेकिन लोग भी उश्यार हैं इसको जानते हैं और लेवल प्लेइंग फील्ड बने रहने के लिए ये उनके जो बादक है और जो हमारे अकाउंट्स फ्रीज किये हैं वो तदकाल उसका रिलीज होना चाहिए और हमको चुनाओ में डेमोकरसी और समिदान को बचाने के लिए लेवल प्लेइंग ग्राउंड होना चाहिए धन्यवान शुक्रिया कॉंग्रेस अध्यक जी मैं अभी हमारे कॉंग्रेस पार्टी के संसद्य दल की नेता श्रीमती सोन्या गांधी जी से गुजारिश करूंगा कि आपको संबोधित करें लुजारी क्यों गार्टी स्थी और श्रीमती करें अभी हमारे करेंगे लिए कर दोस्ते अभी हमारे का इंद बच्रिय। felt most fundamentally. A systematic systematick effort is underway by the Prime Minister to cripple the Indian National Congress financially. Funds collected from the product is frozen, and money from our accounts is being taken away forcibly. However, even under these most challenging circumstances, we are doing our very best to maintain the effectiveness of our election campaign. On the one hand, there is the electoral bond issue mentioned by Congress President Kargeji, which has been declared unconstitutional by the Supreme Court. The electoral bonds have benefited, as everyone knows, the BJP hugely, massively. On the other hand, the finances of the principal opposition party, the Indian National Congress, are under a determined assault. This, we all believe, is unprecedented and undemocratic. Thank you. थोड़ा विस्तार से जानकारी देना. धन्यवाद जैराम जी. आप सब लोगों का बहुत-बहुत स्वागत है. अभी हमारे कॉंग्रेस अध्यक्ष और पूर्वध्यक्षा ने आप लोगों को बताया कि लोकतंत्र के उपर किस प्रकार का खत्रा मंड़ा रहा है. किस प्रकार से कॉंग्रेस पार्टी के बैंक खातों के उपर हमला हुआ और ये कोशिश करी जा रही है कि फाइनेंशली कॉंग्रेस पार्टी को पंगू बना दिया जाए. ये केवल कॉंग्रेस पार्टी के खातों पे नरिंदर मोधी सरकार का हमला नहीं है बलकि भारत के लोकतंत्र पे हमला है. अगर प्रमुख विपक्षी पार्टी वित्यत तोर के उपर पूरी तरीके से पंगू हो जाए, कोई कारे नहीं कर सके, पबिसिटी के उपर पैसा नहीं खर्च कर सके, अपने कैंडिडेट्स को पैसे नहीं दे सके, तो फिर चुनाव किस बात का है? और चुनाव की घोशना हो चुकी है, पिछले एक महिने से, हमारे अपने बैंक अकाउंट्स में पड़े हुए 285 करोड रुपे का हम इस्तमाल नहीं कर पा रहे हैं, हम लोगों को पबिसिटी के लिए अख़बारों के अंदर स्लोट्स बुक करने, हम लोगों को पबिसिट चपाने, हमको पैंफ्लिट चपाने, अगर हम लोग वो काम भी नहीं कर सकते, तो किस प्रकार से लोगतंतर जिंदा रहेगा और कैसा लोगतंतर रहे हैं, मैंने पिछले सप्ता आप सब लोगों के समुक, मुतिलाल वोरा जी के समय, 2017-18 के एक केस को लेकर के, इंकम टैक्स अपार्टमेंट ने 2017-18 के बेसे इसके उपर साथ साल बाद में जाकर के, हमारे बैंक के खाते अब जाकर के फ्रीज करें हैं उसकी जानकारी थी, मैंने कहा कि ये साथ साल पुराने कैसे फ्रीज किये जा सकते हैं और टाइमिंग इसका कैसा है, लेकिन मुझे अभी बहुत साथ कहना पढ़ रहा है कि पिछले हफते ये नोटिस हम लोगों के पास में आया है इसकी कौपी आप सब लोगों को दीब मिल गई है आप सब लोगों के आगई है आप ज़रा देखिए ये सीता राम केसरी जी के जमाने का नोटिस हमें पिछले अपते आया है आप सोचे सीता राम केसरी जी के जमाने का 1994-95 की असेस्मेंट येर का नोटिस अब हमारे पास में आया है और इसको ले करके भी आगे आने वाले समय के अंदर फिर से बैंक को फ्रीज करने का और और डिमांड लगाने के ये कवायत शुरू होगी तो ये कौन सा लोकतंतर है अगर इसी रफ्तार से जाएंगे तो महात्मा गांदी के समय पे जमनालाल बजाज जब ट्रेज़ार हुआ करते थे उन्स्राइंग पे भी कोई चीज निकाल करके अब इस वकत इस चुनाव से पहले हमारे अकाउंट्स को फ्रीज किया जाएगा तो ये किस चीज़ का लोकतंतर है तीस साल पुराना इकतिस साल पुराना असेस्मेंट टियर का हिसाब निकाल करके हमारे खाते फ्रीज करे जाने हैं ताकि हम लोग चुनावी ना लड़ पाएं हम लोगों के पास में मुख्यता तीन बाते हैं कहने की हर पॉलिटिकल पार्टी इंकम टैक्स से एग्जेम्टेड होती है कभी किसी ने भी पैनल्टी इस तरीके से नहीं दिया तो कॉंग्रेस पार्टी को अकेले क्यों चुना जा रहा है दूसरा इसकी टाइमिंग देखिए दो हजार सत्रा अठ्रा का मोतिदाल वोराजी के टाइम का और उन्दिस सो चौरानवे पचानवे का सीता नम केसी जी का समय और केवल एक महिना पहले चुनाव के घोशना होने से पहले ये काम शुरू किया जाता है और तीसरा क्वांटम ऑफ पनिश्मेंट देखिए कि कितना बड़ा पनिश्मेंट क्या हमारे सिरफ 0.07% पूरा 199 करूर का कैश में हमारे अपने एमपीज ने अपनी तंखा दी उसकी वज़े से 0.07% की अनिमित्ता की वज़े से 106 प्रतिशत की पेनल्टी हमारे उपर लगाईगी है 106% की कितना 0.07% की अनिमित्ता की वज़े से 106% की पेनल्टी हम लोग की उपर लगाईगी है ये कौन्टम है हम लोगों ने मात्र 30 दिन लेट हम लोगों ने अपने अकाउंट सब्मिट करें यह इंकम टैक्स एक्ट मेरे पास में है इसका सेक्शन 234F यह कहता है कि सिरफ 10,000 रुपे की मैक्सिमम पेनल्टी ली जा सकती है अगर कोई व्यक्ति लेट अपना कोई भी ऑग्नाइजेशन य और हमारे उपर 210 करोड रुपे का 210.25 करोड का लियन माक कर दिया गया दस हजार की सिरफ पेनल्टी सिरफ 0.07% का हमारा टोटल अकाउंट में से कैश के अंदर लिया गया है यह कहां का नहीं एक सो पंद्रह करोड रुपे फोर्सुली हमारे बैंक अकाउंट से इंकम टैक्स ऑफिसर्ज ने बैंक मैनेजर्स के पास में जाकर के सरकार को टांस्वर करा दिया गया है वो अब हमारे पास में नहीं है 115 करोड रुपे बैंक मैनेजर्स को जाकर के एक तरीके से डरा करके धमका करके इंकम टैक्स ऑफिसर्ज ने हमारे अकाउंट से income tax department और सरकार को वापस transfer करा दिया मैंने बताया जैसे पिछले पाँच हफते से एक महीने से भी ज्यादा हम अपने पैसे जो हमारे workers नहीं कटे करें वो हम इसका उसका इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं कर पा रहे हैं ये कहां की democracy है ये कहां का लोकतंत रहे गया तो इसलिए हम आपसे कहना चाहते हैं ये केबल हम लोग तो अपनी लड़ाई लडएंगे लेकिन ये आप लोगों की लड़ाई मीडिया की लड़ाई है देश की जनता की लड़ाई है अगर आप इसके अंदर हमारे को समट्थन नहीं करेंगे तो लोक्तन तो जिन्दा नहीं रहेगा ना आप रहेंगे ना हम रहेंगे धन्यबाद हमारा टोटल जो है 14,40,000 बनता है जो 0.07% है तो सिरफ 14,40,000 जो हमारा 0.07% है उसकी वज़े से हमारे को उपर 210 करोर रुपे से भी अधिक का हमारे उपर लियन माग करके हमारी पेनल्टी लगाई गई है तो आप सोचे 14,40,000 के बदले 210 करोर रुपे की पेनल्टी हमारे उपर लगाई गई है यह कहां का लोक्तन तर है शुक्रिया आज़े माकन जी आखिर मैं मैं राहूल गादी जी से गुजारिश करूगा अज़े जब को अंग्रेशी में अभी आज़े माकन जी देगू Friends, there has been an assault on Indian democracy. Our accounts have been frozen since last more than one month, since last around five weeks or so, we have been unable to utilize our own funds in the bank. You will be surprised to know that a case, income tax case, pertaining to 2017-18, which is seven years back, on that basis, income tax has served us notice for 210 crores, 25 lakh rupees. That amount of lien was marked against the Congress party in all our accounts. And effectively, we were unable, we are unable to utilize our 285 crores rupees, our own money which is lying in the bank. The most important thing is the timing and the exemptions which all the political parties enjoy. When all political parties enjoy income tax exemption, then why is it being slapped on the Congress party? Never it has happened in the past that the BJP had to pay any kind of penalty, any kind of income tax. Then why is it that the Congress party being singled out? The timing is such that seven years old case, it seemed that the BJP was waiting for the elections to come. And just one month before the elections were to be announced, they froze our accounts. So imagine how can it be a level playing field? We don't have money to give to our candidates. We don't have money to publish our pamphlets. We don't have money to organize our public meetings. We don't have money to book advertisements in the social media or in the newspapers. So how are we going to fight the elections? Or how is democracy still alive in the country where the principal opposition party is unable to spend even a single penny in the elections? And it is not only this. The government has not stopped only on this 2017-18 notice. We have been slapped with another notice last week and it pertains to 1994-95 during Sitaram Kesari when he was the treasurer. So imagine we are being slapped with a notice, income tax notice, 30 years back, pertaining to account 30 years back. And just at the eve of election, so that we are unable, our accounts are crippled and we are unable to use our own money for the elections. So please, this is the time when it is not only fight for the Congress party, our own fight alone. It is, we have to all fight together to save democracy. The Income Tax Act, section 234F, allows maximum penalty of rupees 10,000 for late submission of income tax returns. Maximum penalty of 10,000 rupees. But on the contrary, Congress party has been slapped a penalty of 210 crore rupees against a violation of just 14,40,000 which we deposited in cash and 30 days delay. So the quantum of punishment is totally unmatched with a trivial small kind of mistake, you may say, or small kind of thing which has been done then seven years back, which can easily be condoned. Thank you very much. Shukriya Ajit. Akhir mein abhi Rahul ji, aapko sambojit karengi. Thank you for coming here this morning. If any of you imagine, anybody in the country imagines what happens when your bank account, your ATM card, your entire financial identity is erased, right? You can imagine if it is done to a family, the family will starve to death. If it is done to a business, the business will be crippled, right? This is what has been done to the Congress party one month back. All our bank accounts have been frozen. We can do no campaign work. We cannot support our workers. We cannot support our candidates. Our leaders cannot fly from one part of the country to the other. Forget fly. They can't take a railway train. And this has been done literally two months before the election campaign. Why has it been done? One notice comes from the 90s. Another notice comes from six, seven years ago. Quantum amount, 14 lakh rupees. And punishment, our entire financial identity. What's interesting to me is that there are institutions in this country that are supposed to protect the democratic framework. There are the courts in the country. There's the election commission in the country. And nothing is happening. The election commission has not even said, wait a minute, you have frozen the bank account of the largest, of one of the biggest political parties, largest opposition in the country. And already our ability to fight the election has been damaged. We've already lost a month. As Markanji said, we are unable to get slots for advertising. We are unable to put ads in newspapers. And so what sort of a democracy is this? This is a criminal action on the Congress Party. And it's a criminal action done by the Prime Minister and the Home Minister. It's very clear. This type of activity does not happen without them in today's India. And so the idea that India is a democracy, this is a lie. There's no democracy in India today. The idea that India is the world's largest democracy, it's a lie. It's a complete lie. 20% of India votes for us and we are not able to pay 2 rupees for anything. And it has been orchestrated to cripple us in the elections. Now even if our bank accounts are unfrozen today, huge amount of damage has been done to Indian democracy. And no court is saying anything. No election commission is saying anything. No institution is saying anything. Media is not saying anything. It's ridiculous. And it's your duty. And I'm not just speaking to the media. It is the duty of all the institutions of this country. It's the duty of the people of this country. You're being robbed of your most important asset. You're being robbed of your constitution. You're being robbed of your democratic structure. You're being robbed of the entire architecture. And everybody's just quiet. I can say it in Hindi. You're being robbed of your country. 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 We're being robbed of your country. और क्यों 14 लाख रुपे, 7 साल पहले 14 लाख रुपे का इशू है और 200 करोड रुपे का फाइन और सारे के सारे बैंक अकाउन फ्रीज कर दिये जब इंकम टैक्स ये दिखाना मुझे दरा 200 करोड जब इंकम टैक्स की जो एक्ट है साफ कहता है कि जादा से जादा 10,000 रुपे का फाइन में लगेगा तो ये हिंदुस्तान का लोक तंतर ये क्रिमिनल एक्शन है कॉंग्रिस पार्टी खिलाफ और हिंदुस्तान के लोक तंतर के खिलाफ और ये criminal action हिंदुस्तान के प्रधान मंतरी कर रहे है मेरी विंती है कि जो हिंदुस्तान के institutions है जो वो अपने आपको हिंदुस्तान के institutions मानते है democracy को protect करते है लोक तंतर को protect करते है हिंदुस्तान के courts हो हिंदुस्तान का election commission हो वो इसके बारे में कुछ करें और ये कहना कि हिंदुस्तान दुनिया की सबसे बड़ी डिमोक्रिसी जूट है यहां कोई डिमोक्रिसी नहीं है बिकस्ट उपोजिशन पार्टी का आपने बैंक अकाउंट बंद कर दिया और एक महीने कोई कुछ नहीं बोल रहा है केसरी जी के टाइम से नोटिस आया है तो अजीब से सिचुएशन है सब लोग देखने है और हर संस्ता मतलब का रोल है इसमें कॉर्ट्स का रोल है, इलेक्शन कमिशन का रोल है धन्यवाद शुक्रिया राहुल जी साथियों, कॉंग्रेस अध्यक्ष जी, सोनिया जी, राहुल जी ने और दूसरी जरूरी बैठक से निकल कर यहां आए हैं आपको संबोदित करने के लिए उनको उस बैठक में वापस लोट जाना है आपके सवाल हमारे कोशा अध्यक्ष विस्तार से जवाब देंगे मैं कॉंग्रेस अध्यक्ष, सोनिया जी और राहुल जी को शुक्रिया दा करता हूं शुक्रिया उन्सक्राइब है कि भूक ऐसके अ करजा कर्षा करेंश बुल करेंवा जैट इन एंचर अदिसे अन ट्रागोर कि अंडिए, आजुड है लग्ट इंडरी इंदे मेश्ट सब्सक्टाइब मार द्रिश इंड ले इयुक्राइब ए उन आप तरे सुपने ले के लिए लुट इंड ओपनिए ब्लि झाल एब करो भी करो एक दो दूए और जाय और प्रीज व्रीडिल कर दो सिंदेट अविर लिधर जेर विर्ट फिन फ्रीं लिट विर्ट भी निए लिए खिर्टब ड़िटिसम जन ख़े जन्सों अब जद दू झाल रिखित अड़ गर झालग और में तू झाली सं़ दूश